नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं covid 19 की जो सेकेंड वेव्स इंडिया में आई हुई है उससे बहुत सारे लोग इन्फेक्टेड हो रहे हैं और काफ़ी भय का माहौल बना हुआ है। तो इसका आसान सा अल्टरनेट आंसर है, covid 19 की जो वैक्सीन लगाई जा रही है भारत सरकार के द्वारा, उसे लगवाएं। अभी उसे लगने में पहले तो लोग लगवा नहीं रहे थे, पर जब से ये महामारी और भयंकर रूप में आई है तो अभी लोगों को जागरूकता नहीं है कि उसे कैसे लगवाएं। तो बहुत ही सिंपल है, हम आज उसी पर एक वीडियो बना रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, शायद ये कोविड की लड़ाई में कुछ काम आए। तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने एक वेबसाइट बनाई है www.cowin.gov.in। इस वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, सॉरी लिंक। तो ये वेबसाइट है, इस पे आपको आना है, रजिस्ट्रेशन करना है। अभी तक जिनकी भी इंडियन सिटीजन है और 45 से अबव एज है, उन सभी के लिए वैक्सीन लगाई जा रही है। उनको रजिस्ट्रेशन करना है, अपना शेड्यूल करना है और वैक्सीनेशन सेंटर चूज करना है और वहां जाके अपनी वैक्सीनेशन की डोज लगवानी है। अभी जो वैक्सीनेशन covid 19 का वैक्सीन लग रहा है उसका दो डोज लगेगा, एक शुरू में, एक उसके एक महीने के बाद। तो ये वैक्सीन अभी लग रही है 45 डे से 45 ईयर से अबव लोगों के लिए, और जल्द ही जो आने वाले दिन है, शायद 28 अप्रैल के बाद ये रजिस्ट्रेशन ओपन हो जाएगा एटीन, अठारह साल से ज्यादा के उम्र के लोगों के लिए भी। तो आए जल्दी चल के देखते हैं। आपको रजिस्ट्रेशन एंड साइन इन पर जाना है। यहाँ पर आप दो तरीके हैं, या तो आप डायरेक्ट साइन इन कर सकते हैं या आप sign in with Aarogya Setu app के थ्रू भी कर सकते हैं। आरोग्य सेतु ऐप पे आप साइन इन हो जाएं और उसके बाद आप यहाँ पर लॉग इन हो सकते हैं। तो और या आपकी वैक्सीनेशन हो गई है तो वहां जो नंबर रजिस्टर्ड है उसको आप नंबर एंटर कीजिए, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर कीजिए जो भी आपका फर्स्ट डोज में रजिस्ट्रेशन है, और गेट ओटीपी कीजिए तो उस नंबर पे ओटीपी भी चला जाएगा। देखिए हमने एक अकाउंट अभी साइन अप किया है, साइन इन किया है। ये मोबाइल नंबर हमने जो यूज किया है ये आरोग्य सेतु में रजिस्टर था, वहां रजिस्टर मोबाइल नंबर से हम लॉगिन हुए और हमारे सामने स्क्रीन आ गई है registration for vaccination. Registration for vaccination में जाने के बाद सबसे पहले आपसे डॉक्यूमेंट मांगा जाएगा, आप इंडियन सिटीजन है, और वहीं से आपकी एज को वेरीफाई किया जाएगा। Aadhaar card, driving licence, PAN card, passport, pension passbook etcetera, जो भी इंडियन आईडीज हैं उनका आप यूज कर सकते हैं। मोस्टली आप आधार कार्ड का यूज कीजिए, वेल एंड गुड। यहाँ आप अपना आधार नंबर एंटर कीजिए, यहाँ आप अपना और जो कि ये वैक्सीनेशन 28 अप्रैल को ड्यू हो रही है, सेकंड वैक्सीनेशन है मेरी मदर की, तो ये 28 अप्रैल से आगे की तारीख दे रही है। जिस दिन आप अवेलेबल हैं यहाँ क्लिक कीजिए, आपको उसी वैक्सीनेशन सेंटर पे उस दिन आपका स्लॉट बुक हो जाएगा। तो एक दिन में शायद 50 लोगों को वैक्सीनेशन कर रहे हैं आईडीएन, सोशल डिस्टेंस का भी पालन कर रहे हैं उस हिसाब से। तो आप जिस भी दिन ये मेरी माता जी अवेलेबल होंगी हम यहाँ पे शेड्यूल कर लेंगे। मेरे नज़दीकी इंद्रपुरी यूपीसी सेंटर है, पहली वैक्सीनेशन यहीं हुई थी, सेकंड भी हम यहीं के लिए बुक कर देंगे। तो ये बुक हो जाएगी और जैसे ही इसको कंफर्म करेंगे टाइम स्लॉट आ जाएगा। देखिए कि आप किस टाइम स्लॉट में जाएंगे, 9 से 11 वाले में, 11 से 1 वाले में, 1 से 3 वाले में या 3 से 4 वाले में। आप शेड्यूल टाइमिंग को सेलेक्ट कीजिए, देन कंफर्म कीजिए, आपका शेड्यूल फिक्स हो जाएगा और आप जाकर उस सेंटर पर, संबंधित सेंटर पर वैक्सीनेशन करवा सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल है, आप वैक्सीनेशन करवाएं। कोरोना से बचाव का ये लास्ट तरीका है। अभी हाल ही में हम देखने में जा रहे हैं, मई में शायद इसका पीक आएगा। अभी दिल्ली में बुरे हालात हैं, ऑक्सीजन की किल्लत है, लोग मर रहे हैं, हॉस्पिटलाइजेशन लगभग काम कर रहा है 24 घंटे, उसके बावजूद भी लोगों को हेल्प नहीं मिल रही है। देखिए मेरे फादर का भी मैंने इसमें रजिस्टर कर सकता है। आप एक रजिस्ट्रेशन में 4 लोगों को रजिस्टर कर सकते हैं। इनका डोज 1 है, सेम प्रोसेस, शेड्यूल में जाएं, शेड्यूल नाउ करें, अपने एरिया का पिन कोड एंटर करें, वहां जितने भी वैक्सीनेशन सेंटर हैं उनकी लिस्टेड आउट हो जाएगी। एक चीज और बतानी मैं आपको भूल गया हूं, वो इसमें बता देता हूं। <clears throat> ये जो आयुष विंग एलडी है, चतरगढ़ पट्टी है, डीएसए है, इंद्रपुरी है, ये है, और इनका 26 तारीख शेड्यूल हो रहा है क्योंकि आज 25 तो हो ही गई है, कल की तारीख में शेड्यूल हो रहा है। एक चीज और बता दें, यहाँ पे कुछ प्राइवेट हॉस्पिटल भी है। अगर कोई व्यक्ति गवर्नमेंट या सरकारी वैक्सीनेशन सेंटर पे नहीं जाना चाहता, वहां भीड़ होती है, सुनवाई नहीं होती, रश होता है, एवरीथिंग प्रॉब्लम है, वो प्राइवेट सेंटर पे भी जा सकता है, परंतु वहां पे ये वैक्सीनेशन पेड होगी। जैसे देखिए मेरे एरिया में एक हॉस्पिटल है, जनता हॉस्पिटल, पर इसके ब्रैकेट में लिखा हुआ पेड। अगर आप यहाँ पे शेड्यूल करेंगे तो आपको कुछ नॉर्मल से चार्जेस उस हॉस्पिटल को पे करने पड़ेंगे वैक्सीनेशन लगाने के। इस तरह से मतलब जो लोग भीड़ में नहीं जाना चाहते, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में नहीं जाना चाहते, पैसा ज्यादा है, वो प्राइवेट सेंटर पे भी जा सकते हैं। जैसे मेरे एक, एक और है मोहर सिंह हॉस्पिटल सिरसा, इसको शायद 30 तारीख को वैक्सीनेशन अवेलेबल होगी, उस दिन इसने 100 का शेड्यूल कर रखा है। इस तरह जनता हॉस्पिटल है, इस तरह कुछ और भी होंगे मेरे एरिया में। नीचे भी है मोहर सिंह है, ये पहले आ गया। श्री हॉस्पिटल है, इनको भी ये 2-3 ये प्राइवेट भी है मेरे एरिया में। तो ये धीरे धीरे अभी बहुत ज़्यादा बढ़ने भी वाले हैं। सरकार इसके लिए भरसर युद्ध स्तर पर प्रयास कर रही है। तो आप मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंस का पालन करें, ज़रूरत ना हो तो घर से बाहर ना जाएं। और अगर आपकी एज 45 डे से 45 सॉरी ईयर से ज़्यादा है तो वैक्सीनेशन लगवाएं। पहले फर्स्ट डोज, एक महीने के बाद सेकेंड डोज, ये ज़रूरी है। तो हमारी वीडियो से अगर किसी को भी हेल्प मिलती है और वो रजिस्टर करवाकर प्रॉपर अपनी वैक्सीनेशन करवाता है तो हमारी इस वीडियो बनाने का मकसद सफल हो जाता है। तो आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, हम ऐसी इंफॉर्मेशन वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। और इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, जितना हो सकता है शेयर कीजिए। शेयर से कई लोगों तक ये वीडियो पहुंचेगी, लाइक से भी पहुंचेगी। तो बाय। तो इस तरह आप वैक्सीनेशन जरूर करवाएं।